दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको बताऊंगा प्रधानमंत्री fasal bima yojana के अंतर्गत बहुत बड़ा बदलाव आया है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किसान भाइयों के लिए बहुत ज़रूरी सूचना है। क्या ज़रूरी सूचना है? योजना प्रधानमंत्री fasal bima yojana में हुआ बड़ा बदलाव, इस तरह से मिलेगा किसान भाइयों को पैसा। तो दोस्तों ये आज की बहुत बड़ी अपडेट है, सारी जानकारी सारी अपडेट मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। आपसे अनुरोध है दोस्तों अगर आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करो, बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अब हम आपको बताएंगे ये पत्रिका की जो अपडेट है अभी अभी निकल के आई है, इसमें लिखा गया हुआ है खुशखबरी, फसल बीमा पॉलिसी में हुआ बड़ा बदलाव, इस तरह मिलेगा किसानों को लाभ। तो चलिए दोस्तों किस तरह मिलेगा, क्या बदलाव आया है पॉलिसी में, उस पॉलिसी के जरिए हम आपको सारी जानकारी सारी अपडेट इसमें बताएंगे। इसमें लिखा गया हुआ दोस्तों भोपाल मध्य प्रदेश में मंत्रिमंडल के विस्तार के बाद सूबे के किसानों के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। सरकार ने बीमा पॉलिसी में संशोधन कर दिया है। अब किसानों को उत्पादन लागत के हिसाब से फसल बीमा का भी फायदा मिल सकेगा। हालांकि नए बदलाव के मुताबिक किसानों को फसल बीमा की पूरी लागत को भी शामिल करना होगा। इसका निर्धारण जिला स्तर पर कलेक्टर की अध्यक्षता में गठित समिति करेगी। सरकार द्वारा ये बताया गया है कि इसका जो निर्धारण है वो कलेक्टर की अध्यक्षता में गठित समिति करेगी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो कलेक्टर होते हैं डीएम, ये डीएम लेवल की जो जिला स्तर बाई जिला स्तर इसका जो होगा संशोधन वो जिला स्तरीय होगा और सभी किसान भाइयों को इसके आ जाने से पैसा दिया जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं आगे की अपडेट में लिखा गया हुआ है प्रदेश के किसानों को उत्पादन की लागत के हिसाब से प्रधानमंत्री fasal bima yojana का भी लाभ मिलेगा। कृषि मंत्री कमल पटेल ने इस संशोधन के साथ बीमा कंपनियों को निवादित बुलाने की मंजूरी भी दे दी है। दोस्तों मैं आपको बता दूं आगे की अपडेट में दिया गया हुआ जो वहाँ के कृषि मंत्री हैं मध्य प्रदेश के कमल पटेल, उन्होंने बताया है कि उन्होंने जो बीमा कंपनियों को अपने प्रदेश में आने की मंजूरी दे दी है। इसी के साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं बीमा कंपनियों पर रखा जा सकेगा नियंत्रण, जो बीमा कंपनी है उन पर नियंत्रण रखा जा सकेगा सकेगा। नए बदलाव के जरिए अब सरकार द्वारा बीमा कंपनियों का नियंत्रण बनवाने की आसान बीमा हो जाएगा। जो बीमा कंपनियों के खरीफ 2020 में तीन साल के लिए टेंडर बुलाने की परमिशन दी गई है। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में ये तीन साल के लिए बीमा कंपनी आएंगी, उनका जो टेंडर है वो तीन साल के लिए होगा। इसके अंतर्गत दोस्तों मैं आपको बताऊंगा प्रधानमंत्री fasal bima yojana के तहत तय प्रावधान के मुताबिक किसानों को फसल की पूरी लागत बीमा के मान्य द्वारा दी जाएगी।